क्या उन महिलाओं की जो असमत थी, जो उनके भीतर में चल रहा होगा उस वक्त, क्या उसको हम लौटा पाएंगे? मैं ये प्रधानमंत्री से सवाल कर रही हूँ, मैं हमारी अपनी सरकार से यह सवाल कर रही हूँ। मैं महिला मंत्रियों, सिर्फ बाल विकास मंत्री की बात नहीं कर रही, मैं तमाम महिला मंत्रियों की, तमाम सदन में बैठी हुई महिलाओं से, तमाम वहाँ पे बैठे हुए सांसदगणों से, जिनकी बेटी है, बहनें हैं, माँ है, पत्नियां हैं, उनसे सवाल कर रही हूँ। इसको राजनीति का खेल कहेंगे, इसको सरकार सरकार कहेंगे, इसको ऑल is well कहेंगे, इसको कहेंगे कि सब कुछ ठीक चल रहा है। मुझे अपने आप पे शर्म आ रही है, मेरा शरीर कांप रहा है, आखिर ये हो क्या रहा है, क्यों हो रहा है? मैं सरकार से बोलना चाहूँगी, हाथ जोड़ के विनती है, एक सांसद के रूप में नहीं, एक महिला के रूप में, एक माँ के रूप में, एक पत्नी के रूप में, एक बहन के रूप में, बंद करिए ये खेला, बंद करवाइए ये खेला। ये आप लोग का ही शय है। एक बड़ी पोस्ट में बैठा हुआ व्यक्ति जब गोल्ड मेडलिस्ट के साथ सेक्सुअल हरासमेंट करता है और सरेआम खीखी करता है, मीडिया के सामने बदतमीजी करता है, उनकी महिलाओं के साथ बदतमीजी करता है, उनके लिए आप सफाई पेश करते हैं। और ये 76 दिन पहले का वीडियो बड़ी बेशर्मी से आपकी महिला मंत्री ट्वीट करती है कि हमने सीएम से बात कर ली है, ये वीडियो तो 4 मई का है और हमारी जांच हो रही है, हम जांच कर रहे हैं। मैं सरकार से सवाल करती हूँ, ये प्रधानमंत्री चुप क्यों है? वो तो वहां पर भाषण दे के आए थे कि 25 साल का हम एक खाका तैयार कर रहे हैं मणिपुर के लिए। ये है 25 साल का खाका? ये है कि वहां महिलाओं के साथ एक डीमन की तरह बिहेव होगा। वीडियो देख के रूह कांप रही है, बार बार रूह कांप रही है और मुझे शर्म आ रही है कि मेरे पास कोई शब्द नहीं है। हम सबके सिर शर्म से झुके होने चाहिए और इस पे कोई भी, कोई भी राजनीति नहीं होनी चाहिए। मैं सरकार से जवाब मांगना चाहती हूँ। ये मानसून सत्र है, इंडिया आपसे जवाब मांगेगा सदन के भीतर, सदन के बाहर। ये 76 दिन हो गए, 4 तारीख का वीडियो है, एफआईआर लॉन्च हो गई, अपराधी पकड़ में नहीं आए हैं।
ये कौन सी सरकार आप चला रहे हैं? ये कौन से इंडिया ऑल इज़ वेल की बात आप कर रहे हैं? हमारी मंत्री का फर्ज सिर्फ एक ट्वीट करना है। होम मिनिस्टर कहाँ है? हमारे प्रधानमंत्री कहाँ है? आप कई विदेशों के दौरे कर रहे हो और अपनी बातों को कह रहे हो कि इंडिया शाइन कर रहा है, यहाँ पे सब कुछ ठीक है। क्या यही ठीक है? हम जवाब मांग रहे हैं उनसे कि क्या उन पे क्या कार्रवाई होगी? आप चुप क्यों हैं? होम मिनिस्टर चुप क्यों है? आपकी मंत्री का फर्ज सिर्फ ट्वीट करना है। आप अपने मणिपुर के मुख्यमंत्री से इस्तीफा ले रहे हैं कि नहीं? उन महिलाओं को इंसाफ मिलेगा कि नहीं? सदन के भीतर आज मानसून सत्र पे हम 267 के तहत क्या मणिपुर का ये मुद्दा आज भी अहम है कि नहीं? अगर ये महत्वपूर्ण है तो क्या आज सदन में मणिपुर में इन महिलाओं को जो खामियाजा भुगतना पड़ा है, आज जिस तरह की एक राक्षस की हरकत उनके साथ हुई है, इंडिया सरकार से जवाब मांग रहा है सदन के भीतर भी और सदन के बाहर भी। क्या सदन में इनकी चर्चा होगी? मैं एक बात बोलकर अपनी बात को खत्म करूंगी, राजनीति होती रहेगी। हम उनसे ये नहीं सुनना चाहते हैं कि क्या एक्ट था, क्या कोर्ट का डिसीजन था जिसके तरफ तहत ये हिंसा भड़की। हमेशा हिंसा में महिला का देह ही खामियाजा क्यों भुगतता है, इसके लिए सरकार कोई बड़ी पहल करेगी कि नहीं? हिंसा होती है, मारपीट होती है, लेकिन महिला के देह को क्यों नोचा जाता है, इसके लिए कोई गंभीर कानून तय होगा कि नहीं? क्या उन अपराधियों को भी फांसी नहीं, नंगा करके इस तरह से शहर में घुमाया जाएगा कि नहीं? मैं इंडिया इसका जवाब मांग रहा है और मैं हाथ जोड़ के एक बार फिर से मीडिया को भी विनती करूंगी, सरकार को भी विनती करूंगी कि इंडिया जवाब मांग रहा है। ये हिंसा नहीं, ये महिला की देह को राक्षसों की तरह नोचने का मुद्दा है। इसके लिए हम सबको, पूरे सदन को, पूरे इंडिया को, पूरे मीडिया को, सारे स्तंभ को एक होकर एक आवाज के साथ इन राक्षसों के विरुद्ध जाना है कि नहीं, सीएम से इस्तीफा लेना है कि नहीं, और उनका खामियाजा जो अपराधियों को दंड देने का है, क्या सिर्फ ट्वीट करना है? मुझे फिर से एक बार कहूंगी कि मुझे अपने आप पर शर्म आ रही है, कानून बनाने वालों पे शर्म आ रही है, क्योंकि हमारा जो कानून का खमियाजा है वो हमारी देह।
आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर।